Students, I hope you all are fine. Good morning students, I hope you all are fine. Today we will start chapter 5 back exercise. We will revise back exercise. This chapter is Paropkarasya Phalam. परोपकार का फल। Firstly we will uh, read the word meaning. प्रति की और दंतकुंच टूथब्रश दिनों दिन प्रयोगिनी दैनिक उपयोगी चीज़ें विकर्ण्य बेचने के लिए दिनचर्या दिनचर्या विभुक्ष भूखा उद्घाटवती खोला मुख दर्शनात् मुख देखने के लिए अप्रत्यतम समर्पित निनित निनिमेषम बिना पलक झपकाए कृतज्ञताम उपकार को उपात संकट उधत तैयार देयम दूँगा। नेक्स्ट वन दंतफेन टूथपेस्ट संयुते बैग में निर्गत्य निकलकर अंतरात्मा बाद में निर्गत निकला याचनीयम मांगना चाहिए लज्जा शर्म क्षीर दूध सकृत एक बार निरंतरम पूर्ण रूप से परीक्षा परीक्षा करके महम मेरे लिए देयकम बिल और क्रियतम कितना। Now next page. Next page किस्मिचित किसी से नियति ले जाता है। पूर्व रात्रो पिछली रात से पदानी पैरों से वादितवान बजाई अनिता लाई घना अनेक बादल फलोद्गम फलाने पर एवेश यही। गमन समय जाते समय गत्वा जाकर महती बहुत स्थापयन रखते हैं कचित कोई अचिर्यात शीघ्र तरवात अनेक पेड़ और विलंबन झुका हुआ। Now we will start back exercise. First question, choose and write the correct answers from the given option. Namra नम्र स्व स्त्वा र्व नम्र स्ता स्व अनयोन विशेषण पद किम। इसमें विशेषण पद क्या है? It will come नमः। Second will come now next one. अल्पमेन इति उचित स्नेह संधि विच्छेद। अल्पनेव plus एव, it will come fourth one. Next page. चिकित्सालय चिकित्सक नाम है किम अस्ति। जिस जो आ, डॉक्टर था उसका क्या नाम था? डॉक्टर हार्वर्ड। बालक काति वर्ष अस्ति। बालक कितने वर्ष का था? दस मीन्स दस। सेकंड क्वेश्चन, डैश नगरे एका दस वर्षीय बालक अवसत। किंचित नगरे, किसी एक नगर में दस वर्ष का बालक रहता था। डैश सा बालक जल पात्रम अयाचत लज्जावंश की उसने शर्म से सिर्फ पानी का गिलास मांगा। एकदा यथापूर्व समय से पहले वो अपने घर से निकल गया। डैश ना स्वीकरोमि अहम।
किमपि, मैं इनमें से कुछ भी स्वीकार नहीं करूँगी। विशेष विधेन सा शल्य चिकित्सम आकरोत, कि जो वो हॉस्पिटल था वो आधुनिक तरीके की हर तरह की फैसिलिटी से भरपूर था। थर्ड क्वेश्चन, क्वेश्चन आंसर्स। सा बालक काते वर्ष अस्ति, वह बालक कितने वर्ष का था? दस वर्ष का। सा वस्तुना विक्रयण कुत्र आगच्छत, वह वस्तुओं को बेचने कहा जाता था? गृहम गृहम, घर घर। कस्मात् बालक केवल जलम अचात, किस लिए बालक ने सिर्फ जल मांगा? It will लज्जा, लज्जावंशात मीन्स शर्म के मारे। बालिका बालकस्य हस्ते किम अपृतवती, बालिका ने उस बालक को क्या दिया? शीर ब्रेड चा। शीर ब्रेड का मतलब होता है कि दूध का एक गिलास और ब्रेड। कस्य चिकित्सालय अस्वस्थ बालिका अवगत, किसके चिकित्सालय में वह बालिका गई थी? डॉक्टर हार्वर्डस्य। Now fourth question, fourth question they have given us some words, we have to tell उसका मूल शब्द, विभक्ति और वचन। ये उन्होंने हमें शब्द रूप के कुछ शब्द दिए हैं जिसके लिए हमने उसमें से मूल शब्द निकालना है, विभक्ति और वचन निकालना है। सबसे पहले है मतिभ्याम, मूल शब्द इसका आएगा मति, भ्याम इस तृतीय विभक्ति और द्विवचन। साधु, साधु मूल शब्द है, सप्तमी विभक्ति एक वचन। वारी, वारी मूल शब्द है, प्रथमा बहुवचन। धेनु, धेनु मूल शब्द है, द्वितीय विभक्ति बहुवचन। Now six fifth question, fifth question में they have correct the sentences, they have given us wrong sentences, we have to correct it. सा स्नेह सिंहेन विभति, वह शेर से डर गया। It will come सिंहात, सिंहेन will not come, it will come सिंहात। Now विद्यालय से परित वृक्षा संति, विद्यालय के पास के चारों ओर बहुत सारे वृक्ष हैं। It will come विद्यालयम। बालक मोदक रोचते, बालकाया मोदक रोचते। मम जलम ददातु, महम जलम ददातु, मुझे जल दे दो। Now next one, in last question also we having question answers, they have given us answer, we have to frame the question. एक एका काति वर्षीय बालक अवसर, कितने वर्ष का बालक था? दस वर्ष का। सा कस्मात् निर्गत, वे कहाँ चला गया था घर से? सा घरे निर्गत, वो घर से जल्दी चला गया था। कस्मात् सा बालक जल मात्रम आयचते, उसने किस लिए सिर्फ जल ही मांगा? लज्जावंशात मीन्स शर्म के मारे। सा बालिका कीदृश भवति, वे बालिका कैसी थी? अस्वस्थ। जो उसके हॉस्पिटल में बालिका लाई गई थी वो कैसी थी? अस्वस्थ, बीमार। Listen this carefully and this is the seventh question कि हाथ में का आभूषण क्या है? हाथ का आभूषण है दान देना।
मुख का आभूषण है सत्य बोलना। नेत्र का आभूषण क्या है? अप्रिय ना देखना, कुछ बुरा नहीं देखना। कान का भूषण है बुरा नहीं सुनना। पाँव का आभूषण है सही पथ पर चलना। और मस्तिष्क का आभूषण क्या है? अच्छा सोचना। Listen this audio carefully.